हे एवरीवन, कैसे हो आप सब? होप सो आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेफ होंगे। गाइस आप लोगों का टर्म वन बहुत अच्छे से कंप्लीट हो चुका है। अब मेरे पास डिमांड आ रही है, बहुत सारे बच्चों के द्वारा मैसेजेस किए जा रहे हैं कि सर हमें यही नहीं पता चल रहा है कि हम Term 2 में Accounts में हमें क्या-क्या करना है, क्या-क्या छोड़ना है। तो गाइस उस डिमांड को देखते हुए हम आप लोगों के लिए एक बहुत बेहतरीन वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आए हैं, जिसके अंदर हम बताने वाले हैं कि आपको क्या-क्या करना है Term 2 के अंदर, Accounts के अंदर कौन से चैप्टर में से क्या-क्या चीजें छोड़नी है और कौन-कौन सी चीजें आपको करनी है, कौन-कौन सी चीजें आपको करने की जरूरत नहीं है। तो गाइज ये वीडियो आज की आपकी बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है, तो मैं चाहूंगा कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि बच्चे कंफ्यूज ना हो, बच्चों को पता चल जाए, आपके ग्रुपमेट्स, आपके क्लासमेट, उनको पता चल जाए कि Term 2 में उनको क्या करना है, क्या नहीं करना है, ताकि उनका जो समय है वो खराब ना हो सके, ताकि उनको जो चीजें हैं वो बहुत क्लियर हो जाए। तो मैं सभी से चाहूंगा सबसे पहले आप लोग शेयर कर दीजिए और लाइक एंड कमेंट भी जरूर करना after watching this video. Share बनता है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए गाइस स्टार्ट कर रहे हैं जल्दी से आप लोगों को क्या-क्या करना है, क्या-क्या नहीं करना है। तो गाइस हम बात कर रहे हैं accountancy, गाइस क्लास हम बात कर रहे हैं 12th, हम बात कर रहे हैं term 2। Yes guys, term 2 as per CBSE क्या कहता है, हमें क्या क्या करना है, क्या क्या नहीं करना है। सबसे पहले चैप्टर आता है आपका एनपीओ। यस भैया एनपीओ आता है। एनपीओ में क्या करना है, not for profit organisation. Yes guys ये हमें फुल चैप्टर करना है, फुल चैप्टर, पूरा चैप्टर करना है। इसके अंदर एक जो आपको नहीं करना है वो क्या नहीं करना है, जो इंसिडेंटल जो हमारे क्या होते हैं, हमारा मान लीजिए कोई किसी चीज की हम ट्रेडिंग कर रहे हैं, let's suppose हमारा टेम्पल है, टेम्पल के बाहर हम क्या कर रहे हैं, फूल मालाएं बेच रहे हैं, तो हम बिजनेस कर रहे हैं उस चीज का, उसका जो ट्रेडिंग account है, ट्रेडिंग account है वो पूछा नहीं जाएगा। बेसिकली ये syllabus से ही एलिमिनेट हो चुका है, खत्म हो चुका है, तो ये syllabus का पार्ट नहीं है। तो गाइस ये बात को, ये बात आपको क्लियर होनी चाहिए कि एनपीओ के अंदर आपको पूरा का पूरा आपको क्या करना है, चैप्टर करना है। गाइस मैं कुछ और चीजें एनपीओ के बारे में आप लोगों को बताना चाहूंगा जो कि इंपॉर्टेंट है। जैसे कि एनपीओ के अंदर क्वेश्चन आता है, उसके अंदर एडजस्टमेंट्स आती है। एडजस्टमेंट के बारे में क्या बोला गया कि एडजस्टमेंट जो होगी वो मैक्सिमम 3 और 4 होंगी, और एडजस्टमेंट जो पूछी जाएंगी वो बेसिकली किसके रिगार्डिंग पूछी जा सकती है, वो सब्सक्रिप्शन के रिगार्डिंग पूछी जा सकती है। सेकंड आपसे पूछी जा सकती है कंजम्पशन, कंजम, कंज्यूम कर रहे हो आप, कंजम्पशन ऑफ कंज्यूमेबल गुड्स, उसके बारे में पूछी जा सकती है। थर्ड आपसे जो पूछी जा सकती है वो आपसे sale of old assets, या मटेरियल। ये मैंने आप लोगों को बताया कि आपसे जो एडजस्टमेंट है वो तीन या चार पूछी जा सकती है, किस किस के रिगार्ड में, subscription, consumption of consumable goods, sale of old asset या मटेरियल्स। गाइस इनके बारे में आप लोगों से पूछी जा सकती है। और गाइस आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट चीज भी बोली गई है सीबीएसई के द्वारा कि आपको ये ध्यान रखना है किसके बारे में गाइस, एंट्रेंस फी के बारे में, एंट्रेंस फी या admission fee and general donation, जो हमारी कौन सी डोनेशन होती है guys, that is general donation, उन सबको उसने बोला है कि आपको इन सबको रिवेन्यू रिसीट मानना है, रिवेन्यू रिसीट। गाइस क्लियर है? तो ये सब बातें बोली गई है, कहा गया है कि एनपीओ के अंदर आपको पूरा चैप्टर करना है। आपको जो हमारे कौन से होते हैं गाइस, that is incidental, जो हमारे क्या होती है इंसिडेंटल एक्टिविटीज होती है जो मैंने आपको बताया, उन सबका ट्रेडिंग account नहीं बनाना है। बेसिकली ये syllabus से भी खत्म हो चुका है। और एडजस्टमेंट के बारे में बोला गया तीन से चार आएंगी, जो पूछी जाएंगे वो किसके रिगार्ड में, subscription, consumption of consumable good, sale of old asset या ओल्ड मटेरियल। उसके बाद आगे क्या बोला गया, जो एंट्रेंस फी है या admission fee and general donation को आपको रिवेन्यू रिसीट मानना है। ऑलराइट गाइस, ये हुआ हमारा पहले चैप्टर के रिगार्डिंग। अब बात आती है गाइस ध्यान से, अब सेकंड चैप्टर के रिगार्डिंग कौन सा है second chapter guys, retirement. Yes guys, retirement and death. इसके रिगार्ड में क्या बात बोली गई कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। कहते भैया मैं ये बता देता हूं क्या नहीं करना है, बाकी सब तो करना है। ऑलराइट भैया ये बता दो क्या क्या नहीं करना है। सबसे पहली बात गाइस जो बहुत क्लियर होनी चाहिए आपको, एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल, कैपिटल नहीं करना है। अरे भैया ये नहीं करना है, नहीं करना है। लाइक like, आ, हम मान लीजिए कोई पार्टनर रिटायर हो रहा है, ए बी पार्टनर थे, सी रिटायर हो रहा है, और अब ए और बी जो है वो पार्टनर है, उनको बोला गया कि आपकी जो कैपिटल होनी चाहिए वो अकॉर्डिंग टू न्यू रेशो होनी चाहिए। मतलब कैपिटल को न्यू रेशो के अकॉर्डिंग एडजस्ट करना है, या वो बोल देता है कैपिटल जो है जो पुरानी टोटल कैपिटल थी वही आपकी न्यू, जो न्यू आपकी क्या है फर्म है उतनी ही कैपिटल न्यू फर्म में भी होनी चाहिए। Guys that is called capital adjustment. ये सब टॉपिक एलिमिनेट कर दिया गया, एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल का टॉपिक हटा दिया गया, तो ये आपको करना नहीं है। अरे भैया मजा आ गया, ये तो हम भंगड़ा पाएंगे, बहुत बढ़िया है गाइस, ये आपको करने की जरूरत नहीं है, भंगड़ा पाइए, कुछ मर्जी कीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और भी बताने जा रहा हूं, आप तो फिर नाचोगे, पूरा नाचना स्टार्ट कर दोगे जो जो आपको नहीं करना है। और क्या नहीं करना है गाइस, डेथ के अंदर जब डेथ होती है एक पार्टनर की, यस भैया बताइए क्या नहीं करना है। जो एग्जीक्यूटर का account था, एग्जीक्यूटर का account भी नहीं बनाना है। अरे भैया ये तो मजा आ गया, एग्जीक्यूटर ही तो सबसे टफ होता था, वो बनाने की जरूरत ही नहीं है, हमारा तो काम आसान हो गया। यस गाइस, सीबीएसई आपका काम आसान करते जा रही है। कह रहे भैया ना तो आपको दोनों केस में एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल भी नहीं करना है और एज वेल एज डेथ के केस में जो एग्जीक्यूटर का account बनता था वो भी बनाने की जरूरत नहीं है। तो गाइस ये हमारे सेकंड चैप्टर में हुआ। अब बात आती है guys third chapter. Third chapter है हमारे पास कौन सा guys, that is dissolution of पार्टनरशिप फर्म। जब फर्म पूरी बंद हो जाती है, डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म। कह रहा भैया इसमें बताइए क्या नहीं करना है। अरे भाई सारा थोड़ी काटेगी syllabus, इसमें आपको पूरा का पूरा चैप्टर करना है, मतलब आपको कुछ भी छोड़ना नहीं है। अरे भैया ये क्या कर दिया आपने, तो पूरा ही चैप्टर। मैंने क्या किया भाई, ये तो सीबीएसई बोल रहा है। इसके बाद अगला क्या कह रहा है, अगला जो चैप्टर है हमारा कौन सा है आपको पता है, डिबेंचर का है, that is issue of debenture. Again guys issue of debenture के बारे में क्या बोला गया कि आपको क्या करना है गाइस, आपको पूरा का पूरा चैप्टर करना है। एक जो टीडीएस का टॉपिक आता था टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स, वो नहीं करना है, बेसिकली इसको syllabus से ही हटा दिया गया है। तो आपको इश्यू ऑफ डिबेंचर में से सारा का सारा जो टॉपिक्स है सारे के सारे करने हैं, एक्सेप्ट टीडीएस आपको नहीं करना है, बेसिकली ये syllabus से ही हटा दिया गया है। अब बात आई गाइस अगला चैप्टर भंगड़ा पाने के लिए तैयार हो जाओ guys, redemption, redemption of debenture. Guys ये पूरा का पूरा चैप्टर ही हटा दिया। अरे भैया ये तो मजा आ गया, कमाल कर दिया। बस इसमें से क्या, अरे भैया मजा, अब अब मजे दिलवा रहे हो, अब आप कह रहे हो कि इसमें से क्या। गाइस केवल एक चीज करनी है, आपसे जो पूछा जा सकता है इसका मीनिंग पूछा जा सकता है, meaning of redemption of debenture. Otherwise इसका आपके अंदर आ, इसके, इन, इस चैप्टर का कोई भी चीज आपके एग्जाम में नहीं आने वाला है। इस चैप्टर के क्वेश्चंस आपसे पूछे नहीं जाएंगे, रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर में से आपसे नहीं पूछा जाएगा। यस, मीनिंग आपसे पूछा जा, जा सकता है। अरे भैया ये तो बहुत मजा आ गया। यस गाइस, इसके बाद अगर हम बात करें दैट इज सिक्स चैप्टर जो आपका कौन सा था गाइस, आपका कंपैरेटिव था। अरे भैया ये तो इजी है, इसमें से क्या कटवाऊंगे। यस गाइस, ये आपको कंपैरेटिव स्टेटमेंट पूरा का पूरा करना है। सेवंथ आपके पास कौन सा, कौन सा था गाइस, कॉमन साइज स्टेटमेंट, ये भी गाइस आपको पूरा का पूरा करना है। इसमें से भी क्या कटवाऊंगे गाइस, एक घंटे का तो चैप्टर है सारा। उसके बाद लास्ट चैप्टर आता है guys, that is the one of the best, best chapter, wonderful chapter, that is cash flow statement. अरे भैया इसमें से कटवा, अरे भाई फिर तो सीबीएसई को बोल दो ना चालीस के चालीस मार्क्स फ्री में ही दे दे। नहीं गाइस, इसमें से भी कुछ नहीं करता है, तो ये भी पूरा का पूरा आएगा, ये भी पूरा का पूरा है गाइस, ये भी पूरा का पूरा है। तो गाइस ये आपका syllabus है जो एग्जाम में आने वाला है। तो गाइस एक आपको बहुत बड़ा रिलीफ है, डिबेंचर, अ, रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर आपके syllabus में से हटाया गया है, नहीं आएगा, तो ये एक बहुत बड़ा रिलीफ है। और दूसरी बात गाइस, अ, जो एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल है किसमें, रिटायरमेंट एंड डेथ में, वो हटाया गया है। एग्जीक्यूटर account डेथ में वो हटाया गया है। तो गाइज ये आपके लिए बहुत बड़ा रिलीफ है। अगर आपको ये वीडियो हमारी पसंद आई है तो गाइज जल्दी से जल्दी इसके ऊपर लाइक एंड कमेंट कीजिए, ताकि हम आपको और भी बढ़िया से बढ़िया वीडियो आप लोगों तक पहुंचाते रहें। और गाइज इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिए। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.